Short notes वो फॉर्मूलाज और पॉइंट्स हैं जो आपको एज it is रटने के होते हैं, याद रखने के होते हैं, उन्हें कहते हैं Short notes में उन पॉइंट्स को लिखना। डिजिटल नोट्स बना सकते हो, हैंड रिटन बना सकते हो, इनको प्रिंट कर सकते हो, जैसे आप चाहो कर सकते हो। ऐसा जरूरी नहीं कि Short notes है तो छोटी छोटी हैंड राइटिंग में लिखे, हाँ आसपास में लिखोगे तो नंबर ऑफ पेजेस कम दिखेंगे, आपको थोड़ा सा साइकोलॉजिकल एडवांटेज आएगा। Hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. My name is Vishwadeep और आपका स्वागत करता हूं pw gate Wallah channel पे। आज के इस सेशन में मैं एक ऐसे पॉइंट के बारे में बात करने वाला हूं जिसके बारे में आपको बहुत कम जानकारी होती है और अपनी प्रिपरेशन में आप इस चीज को शायद समझ भी नहीं पाते अगर आपको यह बताया नहीं जाता है कि इसकी इतनी इंपॉर्टेंस है, और वो है Short notes. आप जब अपना प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं तब हर कोई कहता है कि आप अपने नोट्स बनाइए, डिटेल में लिखिए हर चीज जो आपको समझाई गई है, एक एक कोर्स के बारे में, एक एक पॉइंट क्यों कहा जाता है नोट्स के बारे में, ताकि जब आप सारे सब्जेक्ट्स खत्म कर लें तो सारे पॉइंट्स को revise करें। क्योंकि छोटे से छोटे कॉर्नर पे ऐसे छोटे से छोटा कंसेप्ट मिस आउट हो जाता है जो आप एग्जाम में अगर याद नहीं रखते हैं तो उससे आपको एक क्वेश्चन जो है सॉल्व नहीं होगा, और ऐसे अगर ढेर सारे कंसेप्ट आप भूल जाएंगे तो आपके बहुत सारे मार्क्स कट हो जाएंगे। ये तो रही बात नॉर्मल नोट्स की, बट उसके अलावा एक और टाइप के नोट्स हर एक स्टूडेंट को बनाने चाहिए और वो है Short notes. मैंने भी बनाए थे, पर ये Short notes क्यों, क्या, कैसे होते क्या है, क्यों इंपॉर्टेंट है, उसके पहले मैं एक जानकारी आपको दे दूं कि Short notes हर एक स्टूडेंट नहीं बनाता और Short notes की जरूरत भी महसूस नहीं कर पाता। एग्जाम लिख के आ जाता है तब भी नहीं पता चलता उसे कि अच्छा Short नोट भी बनाने चाहिए थे, क्योंकि इसकी कमी महसूस नहीं होती, पर महसूस होती है मार्क्स में, जब मार्क्स कम आते हैं तब। सबसे पहले ना आपको Short notes क्या होते हैं मैं बताता हूं। Short notes वो फॉर्मूलाज और पॉइंट्स हैं जो आपको एज it is रटने के होते हैं, याद रखने के होते हैं, उन्हें कहते हैं Short notes में उन पॉइंट्स को लिखना। तो Short notes जब आप बनाएंगे तो आप जो अपने कोर्सेज के फॉर्मूलाज हैं, इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज या सारे फॉर्मूलाज, और जो पॉइंट्स हैं जो आपको एज it is याद रखना है। हो सकता है आपने एक बहुत बड़ा डेरिवेशन सीखा, डेरिवेशन करने के बाद आपको एक आउटपुट आया, हो सकता है कोई फॉर्मूला आपने निकाला, डिराइव किया, या हो सकता है कोई एनालॉजी आपने कहीं थियोरेटिकली समझ के पढ़ के एग्जाम्पल के थ्रू निकाली कि ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, इस पर्टिकुलर चीज में ऐसा होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं कंप्यूटर साइंस से हूं, मैं आपको एक कंप्यूटर साइंस का एग्जाम्पल बताता हूं सिंपल सा कि बॉस अगर आप देखें कंप्यूटर साइंस में कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन आर्किटेक्चर कोर्स में, तो वहां पे ना एक कैश मेमोरी टाइप चैप्टर आता है। उस पर्टिकुलर कैश मेमोरी में कैश मैपिंग में इंडेक्सिंग आती है। इंडेक्सिंग की सबसे ज्यादा बिट्स होती हैं डायरेक्ट मैपिंग में, सबसे कम मिनिमम बिट्स होती हैं जीरो फुल्ली एसोसिएटिव मैपिंग में। ये पॉइंट ना हम डिराइव करते हैं, ये पॉइंट आप अपने शॉर्ट, Short नोट में लिखिए।
कि maximum number of index bits यहां, मिनिमम इतनी इस पर्टिकुलर किसमें, मैपिंग में। क्यों ऐसा क्यों? देखो एक सिंपल सा फंडा मैं आपको बताता हूं। जब आप अपने लेक्चर्स पढ़ते हो, आपको मेथड्स याद रहती हैं किसी चीज की, किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने में अगर कोई मेथड आपने सीखी है बड़ी सी, तो वो मेथड याद रह जाती है। कोई भी आप कंसेप्ट सीखते हैं बड़ा सा, तो वो कंसेप्ट याद रह जाता है बड़ा सा, अगर उसमें कोई एक प्रोसेस या कोई एक मेथड इन्वॉल्व है तो। पर पॉइंट्स एज इट इज जो रटने वाले होते हैं ना, याद रखने वाले, या फॉर्मूलाज जिसमें एक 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 जो छोटी सी चीज इधर की उधर हुई तो गड़बड़ हो जाएगी, उसको लंबे टाइम तक याद रखना मुश्किल होता है। तो जब हमें रिवीजन की बारी आती है तो रिवीजन में हम जब सारी चीजें रिकॉल करते हैं, मेथड्स और प्रोसीजर्स, किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने की अंडरस्टैंडिंग, वो सब हम आराम से लंबे टाइम तक याद कर सकते हैं। अगर कोई कोर्स को आपने पांच छह दिन क्या पंद्रह बीस दिन, एक महीना, डेढ़ महीना भी नहीं पढ़ाना, तो वो मोटे मोटे तौर पे बड़ी बड़ी चीजें याद रह जाती हैं। पर ये जो Short notes में लिखी चीजें हैं ना, रटने वाली, एज इट इज याद रखने वाली, इनको याद रखना थोड़ा मुश्किल होता है, इसीलिए Short notes बनाए जाते हैं। अब Short notes जो हैं उसके एक एग्जाम्पल देखो मैं लेके आया हूं। एक कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन आर्किटेक्चर में डिस्क नाम का चैप्टर है। मैंने वैसे तो सीओए के पूरे ही Short notes बच्चों को दे रखे हैं, बट ये उसका एक पेज का मैं फोटो लेके आ गया हूं। कुछ पर्टिकुलर Short notes में मैंने फॉर्मूलाज लिखे हुए हैं। Sector is the smallest addressable memory unit of disk which can be read और राइट एट वंस। ये एज इट इज रटने वाली कुछ चीजें हैं जो हमें क्या करनी है, Short notes में लिखनी है। ये एग्जाम्पल ऐसे आप क्या कर सकते हो, बना सकते हो, डिजिटल नोट्स बना सकते हो, हैंड रिटन बना सकते हो, इनको प्रिंट कर सकते हो, जैसे आप चाहो कर सकते हो। ऐसा जरूरी नहीं कि Short notes है तो छोटी छोटी हैंड राइटिंग में लिखे, हाँ पास पास में लिखोगे तो नंबर ऑफ पेजेस कम दिखेंगे, आपको थोड़ा सा साइकोलॉजिकल एडवांटेज आएगा, पर इट्स ओके। मैं अगर याद करूं तो मेरे जो Short notes GATE 2010 के लिए मैंने बनाए थे वो करीबन 13 या 14 पेज के थे। बड़ी बड़ी जो कॉपी आती है उसके 13-14 पेज में सारे सब्जेक्ट्स के Short notes थे। अब Short notes को बनाएंगे कब? देखो यूजुअली तो दो टाइम होते हैं जब बच्चे Short notes बना लेते हैं। अपने डिटेल्ड नोट्स को रिवीजन करने के टाइम पे पहली बार जब रिवीजन होता है कोर्स खत्म होने के बाद तब, या फिर बच्चा जब पहली बार अपने कोर्स पढ़ता है तभी बना लेता है। तो नोट्स और Short notes तभी बना लेता है बच्चा, या फिर नहीं बनाए हैं आपने तो आपके जब सिलेबस खत्म हो जाएगा उसके बाद जब आप पहला रिवीजन करने जाएंगे तब आप अपने Short notes अलग से लिख सकते हैं। तो Short notes में आप क्या करेंगे, आइडेंटिफाई करिए कि यार ये पॉइंट एज इट इज रटने का, इसको अलग से लिख लो, ये वाला फॉर्मूला एज इट इज अलग से लिख लो। तो आपको लिखने में एक तो एक बार का रिवीजन और हो जाएगा, ऊपर से Short notes भी बन जाएंगे, ताकि जब हमें सिर्फ शॉर्ट नोट रिवीजन करने की जरूरत पड़े तो हम सिर्फ Short notes अलग से देख पाए।
बहुत सारे बच्चों ने बहुत लेट से GATE प्रिपरेशन स्टार्ट की है, उनके बारे में भी सोचना पड़ेगा कि सर फुल नोट्स बनाने का भी टाइम नहीं है, शॉर्ट नोट और कहां से बनाएंगे। तो उन बच्चों के लिए एक मैं चीज बता दूं, कहीं ना कहीं नोट्स तो आपके पास होंगे, चाहे प्रिंटेड या किसी और के लिखे हुए या कुछ भी, जहां से आप रिवीजन करोगे। तो अगर ऐसा है तो आप एक काम करो, आप क्या करो कि जो आपके फुल लेंथ नोट्स हैं उन्हीं में हाईलाइटर यूज कर लो। हाईलाइटर होता है, एक पेन 10 15 20 रुपए का आता है, आप यूज कर लो। डिजिटल है तो डिजिटल में तो फ्री में भी आपको हाईलाइटर मिल जाएगा किसी न किसी ऐप में। तो आप क्या करो, हाईलाइटर यूज करो, जो पॉइंट्स आपके इंपॉर्टेंट लग रहे हैं शॉर्ट नोट्स में लिखने लायक, उनको हाईलाइट कर लो। जिस बच्चे का सिलेबस ऑलरेडी ओवर है, वो रिवीजन में अभी जा चुका है या अक्टूबर तक भी रिवीजन में अगर जाएगा, तो मैं तो रिकमेंड करूंगा कि शॉर्ट नोट्स खुद ही बनाओ बेटा, हाईलाइटर यूज मत करो। लिखने से ना एक बार में रिकॉल भी हो जाती है चीजें, ज्यादा याद रहता है लिख, लिखने से। बचपन में हमने देखा है कि लिख लिख के याद करते थे हम, ताकि ज्यादा अच्छे से याद रह जाए लंबे टाइम के लिए। तो अगर आप खुद से एक बार उस पॉइंट को लिखोगे, ज्यादा टाइम भी नहीं लगेगा लिखने में और रिकॉल भी हो जाएगा, याद भी रह जाएगा, उसका रिवीजन भी हो जाएगा उस फॉर्मूला का। ठीक है, तो कब बनाएंगे शॉर्ट नोट्स, कैसे बनाएंगे, मैंने आपको बता दिया ये सारे पॉइंट्स। अब बात करेंगे हम आपसे कि शॉर्ट नोट्स क्यों, इंस्टेंट मेमोरी के लिए। मैंने आपको ऑलरेडी ये बात पहले भी बताई हुई है कि आपके मेथड्स, प्रोसेसेस या किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका, हमें बहुत सारी चीजें जो है लंबे टाइम तक याद रह जाती है, एक कहानी की तरह दिमाग में छप जाती है। पर जो ये रटने वाली चीजें होती है ना, हर किसी की मेमोरी फोटोग्राफिक टाइप नहीं होती कि देखा और याद रह गया और फिर याद ही रह गया। ये जो पॉइंट्स हैं, फॉर्मूलाज हैं, वो जो सिंगल सिंगल लाइन वाले थियरम्स हैं, वो ना याद रखना हर किसी के बस की बात नहीं होती है लंबे टाइम तक। अभी याद किया, दो दिन चार दिन याद रहेगा, फिर भूल जाएंगे, कहीं ना कहीं मिक्सअप हो जाएगा दूसरों से। तो होता क्या है कि हमारी जो इंस्टेंट मेमोरी है कि हमने अभी पढ़ा, अगले दो दिन तक याद रहेगा, उसको इंप्रूव करना है हमें कि वो दो नहीं तीन दिन तक याद रहे। इसके लिए हम शॉर्ट नोट्स की जरूरत महसूस करते हैं। देखो, सबसे बड़ा फायदा मैं बताता हूं। मान लो आपने रिवीजन स्टार्ट कर दिया और उसके बाद आप एक एक सब्जेक्ट का रिवीजन करके और उनके सब्जेक्ट वाइज टेस्ट लिख रहे हो। अब आपने रिवीजन पहली बार जब आप करना शुरू करते हो ना, तो एक सब्जेक्ट का रिवीजन करने में कम से कम सात से आठ दिन लगते हैं, ज्यादा भी लग सकते हैं अगर कोर्स बहुत बड़ा है तो। अब आठ दिन तक अगर लगातार आप एक कोर्स पढ़ते हो, क्या आठ दिन का पढ़ा हुआ हर पॉइंट दिमाग में रहेगा? नहीं। उसका मोटा मोटा कंसेप्ट्स आपके दिमाग में रहेगा, पर वो जो छोटे छोटे कंसेप्ट्स हैं ना, जो हिडन है, कहीं ना कहीं एनालॉजी के थ्रू निकाल के लेके आए हैं, फॉर्मूलाज जो हैं, वो आप भूल जाते हो। आठ दिन में पहले जो आपने पढ़े हैं ना, आठ दिन में वही भूल जाते हो आप। तो फिर उसको कैसे रिकॉल करें? पूरा नोट वापस से revise करेंगे क्विकली? नहीं। जो रटने वाली चीजें हैं उसको हम एक बार और revise करेंगे।
ताकि जो आठ दिन में हमने रिवीजन किया उसमें बड़ी बड़ी चीजें, प्रोसेसेस और मेथड्स और क्वेश्चन सॉल्व करने के कंसेप्ट्स, बड़ी बड़ी कहानियां सब दिमाग में रह जाती है, 10 15 20 दिन तक रह जाती हैं। बट Short notes revise करने के बाद हमें वो छोटी छोटी पॉइंट्स भी याद रह जाएंगे। इससे मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आप एक बार करके देखिए, आपका टेस्ट का स्कोर पक्का इंप्रूव होगा। आपको टेस्ट में जो मार्क्स पहले कट हो रहे थे कि हम रिवीजन तो कर रहे हैं सर, पर कहीं ना कहीं फिर भी छोटी-छोटी चीजें मिस हो रही थी, भूल जा रहे थे, वो अब आप नहीं भूलोगे। कैसे? ये Short notes की वजह से। तो आप Short notes को कब revise करोगे? आपके जितने भी आप टेस्ट लिखोगे उसके पहले। तो मान लो आप कल एक सब्जेक्ट वाइज टेस्ट लिखने वाले हो, आपने रिवीजन किया पूरे कोर्स का, अच्छे से प्रैक्टिस की, कल जब आप टेस्ट लिखोगे तो आज शाम में एक बार Short notes या कल सवेरे टेस्ट के तीन चार घंटे पहले एक Short notes का पूरा रिवीजन हो जाए उस सब्जेक्ट का। सब्जेक्ट के Short notes तीन चार पेज में आप लिख लोगे आराम से, चार पेज को रिकॉल करने में हार्डली दो घंटे एक घंटा लगेगा। टेस्ट के पहले अगर आपने वो Short notes revise किए तो आपको उसी में से दो चार क्वेश्चन बन जाएंगे, ये पक्का गारंटीड होता है। आपका टेस्ट का स्कोर ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा। अब पूरा सब्जेक्ट revise करने में बड़े नोट्स तो आप दो घंटे में revise नहीं कर सकते थे, तो बड़ी बड़ी चीजें दिमाग में है, पिछले आठ दस दिन से रिवीजन कर रहे हो उसकी, और जो आपने Short notes revise किए उसमें फॉर्मूलाज, छोटे छोटे कंसेप्ट्स वो दिमाग में रह गए क्योंकि अभी अभी पढ़े थे, और टेस्ट में लिख के और हमने टेस्ट का स्कोर इंक्रीज कर लिया। तो इसके वीडियो के टाइटल में आपने देखा है, थंबनेल पे देखा है कि डबल डिजिट पक्की है। डबल डिजिट क्यों? क्योंकि टेस्ट का स्कोर इंक्रीज होगा आपका, तो आप ऑटोमेटिकली कॉन्फिडेंट भी रहेंगे। जैसे जैसे कॉन्फिडेंस बढ़ता है ना, तो हम चार की जगह आठ चीजें कर लेते हैं एक्स्ट्रा, क्योंकि कॉन्फिडेंस में और ज्यादा अच्छा करने का और परफॉर्म करने का और कॉन्फिडेंस आता है। चलो यार हमने अटेम्प्ट किया, चलो बीस में से हमें पंद्रह मार्क्स आए, अगली बार सोलह लाएंगे, सत्रह लाएंगे, अठारह लाएंगे, कोशिश करेंगे इंक्रीज करने की। और वो इंक्रीमेंट तभी और ज्यादा पॉजिटिवली आता है जब कॉन्फिडेंस आने लगता है, और कॉन्फिडेंस तो टेस्ट मार्क्स को इंक्रीज करने से आएगा ही आएगा, सिंपल सी बात है, है ना। चलिए एक और चीज है, वो है Short notes को आप एग्जाम के दस दिन पहले भी revise करोगे। क्यों? ऐसा मैंने किया था अपने आप के लिए, जो लोग मुझे नहीं जानते हैं, मैंने gate 2010 में ऑल इंडिया नाइनटीन निकाली है बॉस। हाँ जी, तो आप समझ सकते हो ना कि ये कैसे आया है, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है जो मैं यहां शेयर कर रहा हूं। तो मैंने क्या किया था, रिवीजन किया दो से तीन बार, चार बार सारे सब्जेक्ट्स का फाइनल ईयर में अपने, और उसके बाद लास्ट के पंद्रह दिन मैंने रखे सिर्फ और सिर्फ Short notes revise करने के लिए। आप टेन डेज भी रख सकते हो, आपकी एग्जाम का डेट जब आ जाएगा आपको पता चल जाएगा कि टेन डेज कौन से हैं। तो आखिरी के दस दिनों में मैंने सिर्फ फुल लेंथ टेस्ट और Short notes ही revise किए। तो जितने भी Short notes थे मैं रोज revise करता था, बड़े-बड़े कंसेप्ट्स भी उसके साथ याद हो जाते थे, रिकॉल हो जाते थे, पर वो जो रटने वाली चीजें थी दिमाग में बैठ गई थी।
दिमाग में बैठ गई थी। तो आखिरी के 10 दिनों में रोज शॉर्ट नोट सारे सब्जेक्ट्स के रोज एक बार रिवीजन करता था मैं, सुबह से लेके इवनिंग तक, जैसे भी मेरा शेड्यूल बनता था उसमें। तो उससे क्या हुआ कि जितनी भी रटने वाली चीजें थी वो आखिरी के 10 दिनों में रोज याद करने से एग्जाम टाइम में मेरे को याद आ गई। और इसके अलावा बड़े-बड़े कंसेप्ट्स तो मैं प्रैक्टिस ही कर रहा था और बड़े-बड़े मेथड्स एक्सेट्रा स्टोरीज तो दिमाग में थी ही, वो मैक्सिमम लोगों के दिमाग में रह जाती हैं। तो उससे मेरा फायदा हुआ कि मेरे को लॉन्ग नोट्स को बार-बार इतना डिटेल में रिवीजन करने की जरूरत नहीं पड़ी। अब देखो मैं फिर से बोलता हूं कि बच्चा लोग, बहुत सारे बच्चों को इसकी जरूरत महसूस ही नहीं होती, क्योंकि पता ही नहीं चलता कि अच्छा शॉर्ट नोट से ऐसा हो सकता था, है ना। बच्चा बोलता है सर टेस्ट में मार्क्स नहीं आ रहे हैं, पर क्यों? उसके मल्टीपल रीजंस है, उनमें से एक रीजन ये है जो आपके टेस्ट के स्कोर को, इनफैक्ट गेट के स्कोर को भी ड्रास्टिकली इंक्रीज करने में मदद करेगा। आप अपने टेस्ट में इसको ट्राई करो, अगर आपके स्कोर इंप्रूव होते हैं ऐसा करने से, वीडियो पे वापस आइएगा, कमेंट करके जाइएगा, क्योंकि जो बच्चा आगे के आने वाले टाइम में इस वीडियो को देखेगा और कमेंट पढ़ेगा तो उसको लगना चाहिए कि हाँ इसमें जो बताया गया है वो कहीं ना कहीं काम किया। और आप जो हैं मेरी मदद कर सकते हैं, अगर मैं आपकी मदद कर पा रहा हूं इस वीडियो के थ्रू तो मेरी मदद कर सकते हैं और हमारे प्लेटफॉर्म की मदद कर सकते हैं उन बच्चों तक पहुंचने के लिए जो बच्चे ये सोचते हैं शॉर्ट नोट्स की क्या जरूरत है यार, टाइम वेस्ट है, हम नहीं करेंगे। तो आपके एक्सपीरियंस से ये चीज इंप्रूव हो सकती है उन बच्चों में भी। आगे आने वाली जनरेशन, आपके जूनियर्स जो हैं वो भी अपना गेट का स्कोर इंक्रीज इंप्रूव कर सकते हैं इस मेथड के थ्रू, अगर आपके स्कोर में इंक्रीमेंट हुआ है तो। Thank you so much for listening this particular video. बहुत छोटा सा वीडियो बनाना चाहता था मैं काफी टाइम से, ताकि आप सब लोगों को इसके बारे में थोड़ा सा अवेयरनेस हो। यही अवेयरनेस आपको अच्छे स्कोर और आपके टारगेट तक लेके जाएगा, जाएगा। सो लर्निंग कंटिन्यू करते रहिए और मेरा जो फेवरेट कोट है मैं वापस बोलूंगा, happy learning. See you again in next video. Thank you, have a great day, bye bye.